चिंटू जैसे ही दूद पीता है, उसके पेट में दर्द शुरू हो जाता है। चिंटू के पापा तुरन डेरी जाते हैं। दूद के डेरी है डिटेक्टिव जे के चाचा की है। चिंटू के पापा बहुत कंप्लीन करते हैं। चिंटू के चाचा उन्हें बताते हैं कि उनके यहां दूद अच्छे से चेक होता है और अंदर जाकर उन्हें पूरी मशीन और ड्रेडिंग दिखाते हैं सब कुछ ठीक था इसलिए चिंटू के पापा वहां से चले जाते हैं लेकिन ऐसे ही एक दिन पिंकी के भी पेट में दर्द शुरू हो जाता है पिंकी ने भी डेरी का दूद पिया था और उसकी तब्यत बहुत खराब हो गई थी उसके मम्मे पापा ने उसको अस्पताल में भरती कराया था आपकी बेटी ने मिलावटी दूद पिया था इसलिए उसकी ये हालत हो गई है मगर हमारी बेटी जो डेरी का दूद पिती है इसका मतलब उस डेरी वाले ने मिलावट की ऐसे ही अब शिकायते बढ़ने लेगी और डिटेक्टिव जे के चाचा के खिलाफ सभी ने मिलकर कंप्लेन कर दी और पुलिस उन्हें पकड़कर ले गई और उन्हें जेल में डाल दिया तब डिटे उन्हें कोई मिलावट नहीं की थी और उन्होंने बहुत सावधानी भी बढ़ती फिर भी पता नहीं ये कैसे हो रहा है आप चिंता मत करो अंकल मैं सब ठीक कर दूँगा डिटेक्टिव जे चाचा की डेरी में पहुंचा और उसने डेरी के सभी एक्विक्मेंट्स नहीं कर रही है डिटेक्टिव जे मैनेजर को बुलाता है सर आपके चाचा की सफाई और क्वालेटी के लिए बहुत स्ट्रिक्ट है ऐसा हो ही नहीं सकता ये सारा दूद कहां से आता है टोटल पांच लोग देते हैं माम की लिस्ट आपको भी देता हूं मैनेजर डिटेक् करता है और उसका लैप टेस्ट करवाता है टेस्ट रिपोर्ट में सभी कुछ सही निकलता है तभी डिटेक्टिव जे को कुछ याद आता है और एक कल तो चार ही लोग दूद देने आये थे जबकि मैनेजर ने बताया था कि टोटल पांच लोग दूद देते हैं पर दूध्या से बात करता है, दूध्या उसे कहता है कि वो ऐसा करने की सोच ही नहीं सकता, कल उसकी तब्यर ठीक नहीं थी, इसलिए वो दूध्ये नहीं आ पाया था, डेटेक्टिव जी एक एक करके बाके तीन दूध्यों से भी मिलता है, वो सभी डेटेक्टिव जी को भी वह बात बताते हैं अब एक ही दूधिया बचा है उसके पास भी चल कर देखता हूँ रिटेक्टिव जे उस चौथे वाले दूधिये के धर्ब के लिए निकल जाता है तभी रास्ते में उसे एक नदी दिखाई देती है नदी का पानी हरा था रिटेक्टिव जे समझ गया इस न लोग नदी तो प्रदूशित कर रहे हैं डेक्टिव जे पुलीस को फोन करता है और पुलीस वाले आकर उस फैक्टरी के मालिक को पकड़ कर ले जाते हैं उसके बाद डेक्टिव जे उस चौथे दूधिये के पास जाता है और उससे पूझता है सरसद बताओ तुम कौन सा केमिकल मिलाते हो देखो जूद बोनले की कोशिश नहीं करना वरना अच्छा नहीं होगा नहीं साहब मैं कोई केमिकल नहीं मिलाता मैं तो बस दूद को बढ़ाने के लिए थोड़ा सा पानी मिला देता हूं बस दूद्या उसे उसी नदी के पास ले जाता है जिस नदी में वो केमिकल मिल रहा था रिटेक्टिव जे को अब सारी बात समझा जाती है कि केमिकल का पुदूशी पानी दूद में मिलने से जानवरों के साथ ये हो रहा था रिटेक्टिव जे के चाचा की बेगुना ही साबित हो जाती है और उने छोड़ दिया जाता है एक जंगल में एक कबूतर चूहा और एक हिरण तीन बहुत अच्छे मित्र रहते थे जंगल में बने सरोवर में पानी पीते फल खाते और वही सरोवर के आसवास घूमा फिरा करते थे एक दिन जंगल में एक शिकार ही शिकार करने उसने हिरण को पकड़ने के लिए जाल बिछाया और ये बहुत सुन्दर हिरण है इसको तुम्हे आज पकड़के रहूंगा और इसे बेचके बहुत धन भी कमाऊंगा ऐसे सोचते हुए शिकारी बहुत खुश हो रहा था काफी प्रयत और महनत से शिकारी ने जाल को छिप कर लगाने में सफल हो गया शिकारी के जाल में हिरण आसानी से फस गया इस पर कबूतर ने कहा घबराओ नहीं मित्रमा मैं देखती हूँ शिकारी कहा है और कितनी दूर है मैं उसको रोकूंगी जब तक हमारे मित्र चुहा तुम्हारे जाल को कुतर देगा और तुम जल्द इसे निकल जाओगे ऐसे कहते हुए कबूतर शिकारी को ढूनने शुरू कर देती है वह बहुत दूर में खडा था मगर कबूतर के निजर से बच न पाया कबूतर ने अपने प्राण को जो खिम में डाल कर शिकारी के ऊपर वार करना शुरू कर दिया कबूतर के प्रहार से शिकारी को कुछ समझ में नहीं आया अरे ये कभुतर मेरे उपर क्यों शिकार कर रहा है मैंने इसका क्या बिगाड़ा ऐसे कहते हुए वह परेशान होकर बचने के लिए जगा ढूनने लगा मगर कभुतर शिकारी को ज्यादा देर तक रोक नहीं पाई शिकारी ने जल्दी ही कभुतर काबु पा लिया और वह जाल की ओर आया इधर चुहे ने जाल को लगब काट दिया था अब हिरन आजाद होने वाली थी तभी शिकारी वहाँ पहुचा इतने में कभुतर का एक जुण वह जल्दी से आकर वह से शिकारी के उपर ताबड़ तोब आक्रमन कर दिया अरे इतने सारे कभुतर कहां से आ गए और मेरे उपर ही हमला क्यूं कर रहे हैं ऐसे सोचते सोचते शिकारी को कभुतर पर काबु पाने में थोड़ा समय लगा इतने में चुहे ने निडर भाव से जाल को कुतर दिया जिससे हिरन आजाद हो गया अब क्या था हिरन और चुहा अपने अपने रास्ते भाग चले कशदूर भागे होंगे उन्होंने पीछे मुण कर देखा तो उनका मित्रमा कभुतर शिकारी के चुंगल में आ गई थी हिरन ने सोचा अरे इसने तो मेरी जान बचाने के लिए अपनी जान जोखिमें डाल दिया यह सोचके हिरन धीरे धीरे लंगड़ा कर चलना शुरू कर दिया इससे शिकारी को लगा कि हिरन घायल है उसके पैर में चोट लगी है इसलिए वहाँ धीरे धीरे चल रही है अरे ये हिरन तो गायन है उसकी पैर में चोट लगी है इसलिए वो धीरे धीरे चल रही है वह भाग भी नहीं सकती यह सोचकर शिकारी ने जट से कबुतर को छोड़ दिया और हिरन की तरक दोड़ा शिकारी को आता देख कबुतर उड़कर आखा आश में चल पड़ा हिरन जो अभी नकल कर रही थी वह भी तेजी से दोड़कर भाग गई और चुहा दोड़कर बिल में घुस गया इस प्रकार तीनों दोस्तों की सूजबूज ने एक दूसरे की जान बचाई और रक्षा की सदैम आपसी सूजबूज और समझदारी हो तो किसी भी मुसिवत का सामना किया जा सकता है और किसी भी समस्या का हल निकाला जा सकता है एक जंगल में कालू नाम का मोटा हलवाई रहता था उसकी मिठाई की दुकान बहुत मशुहूर थी वो मिठाई बेच कर बहुत पैसे कमाता था लेकिन लालची स्वभाव के कारण वो मिठाईयों में बहुत मिलावट करता था और मिलावट वाली मिठाईयों को भी उंचे दामों में बेचता था और किसी भी ग्राहक से ज्यादा से ज्यादा पैसे वसूलने की कोशिश करता था वो अपने ग्राहकों को मीठी मीठी बातों से लुभाता था और उन्हें बेवकूफ बनाता था एक दिन उसकी दुकान पर पीलू चडिया पहुँचती है पीलु चुडिया को देखकर कालु कहता है आओ बहन आओ सभी की सभी ताजी मिठाईया है लड्डू, बर्फी, जलेबी, पेडा, चम-चम जितनी मिठाईया देख रही हो सभी ताजी है बोलो कितना लोगी, कितना तालु में पीलु कहती है कल्लू भाई बहुत महंगी होती है तुम्हारी मिठाईया कल्लू हलवाई कहता है अरे पीलू बहन उचे दाम उची उक्वालिटी ऐसी मिठाई तो पूरे जंगल में कहीं नहीं मिलेगी पेड़े और बर्फी तो शुद्ध खोवे में बनती है पीलू कहती है लेकिन कल्लू भाई ये पेड़ा तो आज का बना हुआ नहीं लगता है तभी कल्लू तुरंट कहता है अरे अरे पीलू बहन ये पेड़े तो मैं अभी ताजे लाया हूँ मेरे घर के कार खाने से देखो कैसी ताजी खुश्बू आ रही है इस तरह वो अपनी बातों से बासी मिठाईयां भी क्राहकों को बेच देता था कल्लू मिठाईयां बेच कर बहुत पैसे जमा कर रहा था लेकिन फिर भी उसके मन में लालच बढ़ता ही गया एक दिन हलवाई नकली खोवा बनाने वाले विपारी से मिलने जाता है कल्लू हलवाई उससे नकली मिलावटी खोवा खरीदता गया उससे मिलावटी खोवा आधे से भी कम दाम में मिल जाता था और वो उससे मिठाई बना कर बहुत पैसे कमाता था इस तरह वो पक्षियों की सेहत और धन से खिलवार कर रहा था उसकी मिठाईया खाकर पक्षी धीरे धीरे बिमार पढ़ने लगे एक दिन कल्लू हलवाई की पत्नी उससे कहती है आप ये मिलावटी खोये का काम बन कीजे एक दिन आप बहुत बड़ी मुसीबत में फस जाएंगे कल्लू हलवाई अपनी पत्नी को डाटते हुए कहता है एरे तु मेरे काम में दखल मत दे क्या करना है मुझे मत बता मुनाफ़ा कमानी के लिए ऐसा करना पड़ता है कल्लू मिलावटी मिठाईया बेचना जारी रखता है एक दिन बहुत सारे पक्षी उसकी दुकान से मिठाईया खरीदे है मिलावटी मिठाईया खा कर इस बार पक्षियों की सेहत बहुत बिगड़ गई उन सभी को अस्पताल में भरती होना पड़ा ये खबर पूरे जंगल में फैल गई और इस तरह पुलीस कल्लू हलवाई की दुकान पर पहुंचती है और उससे कहती है कल्लू हलवाई तुमारी मिठाईया खा कर सब लोंग बीमार पड़ रहे हैं तुम्हे हमारे साथ ठाने चलना पड़ेगा इस पर कल्लू कहता है अरे साहाब मेरी मिठाईयां बिल्कुल ताजी रहती है जंगल का मौसम बहुत खराब हो गया है गर्मी बढ़ रही है आप एक बार मेरी मिठाई चक के तो देखिए आप कहें तो घर के लिए 2-4 किलो तयल दूँ थानेदार उसकी बात सुनकर गुस्सा हो जाता है और अपने सिपाईयों से कहता है इसकी मिठाईयों को जांच के लिए लेके चलो और इसे थाने लेके चलो लैब में मिठाईयों की टेस्टिंग होती है और उन्हें पता चलता है कि ये नकली खोवे से बनी है कल्लू हलवाई अब गिरिस्तार हो जाता है और सभी पक्षियों को उसे हर आजाना देना पड़ता है कल्लू हलवाई ने जो पैसे नकली मिठाई बेच कर कमाए थे वे सब लुट जाते हैं कल्लू हलवाई को उसकी करनी का फल मिलता है वो अब जेल में पड़ा रहता है